नमस्कार जियोतर प्रदेश उत्राखन देख रहे हैं आप आपके साथ में वो दिवयतिवारी ख़बरों की शुरुबात करेंगे इस वक्त की बड़ी ख़बर के साथ जैंत चौधरी की पत्नी लड़ सकती है चुनाव चारू चौधरी को उतार सकती है आरेल जी वापत से चुनाव लड़ सकती है चारू चौधरी और चारू चौधरी के चुनाव रणने की चरचा चल रही है पेशे से फैशन डिजाइनर है चारू चौधरी 2014 में पत्ती जैंत के लिए उन्होंने प्रचार किया था चौधरी परिबार से तीसरी महिला होंगी चारू राजडीती में उतरने वाली तीसरी महिला होंगी तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दे पेशे से फैशन डिजाइनर है चारू चौधरी जो की लोकसिभा का चुनाव लड़ सकती है पत्ती के लिए 2014 में उन्होंने प्रचार किया था एकने इस बार उनके चुनाव लड़ने की चरचा जोरो पर चल रही है जैन की प बागपत सीट पर अभी तक प्रत्याशी के नाम का एलान नहीं किया गया है लेकिन कई दावेदार सामने आ रहे हैं इस वीच एक और बड़ा नाम इस वक्त चरचाव में चल रहा है चारू चौधरी का माना जा रहा है कि आरल दी उन्हें यहां से प्रत्याशी बना सकती है बागपत से चुनाल रच सकती हैं चारू चौधरी की बागपत लोकस्पा सीट रालोस का सबसे मजबूत गर मानी जाती है से लेकर यहां पर लगातार चौधरी की जीटे पूर प्रधानमंत्री भी रहे है चौधरी प्रत्अट. तो यहां पर हो अपनी पत्मी को जैन चौदरी चुणाफ लड़ा सकते हैं लोगसभा भेसकते हैं वो परिवार की तीसरी महिला होंगे इसके पहले हैं चौदरी चशनल सिर्टी पक्मि का एप्तुरी देवी ने भी चुणाफ लड़ा था उनी सौस्ती में कैराना लोगसभा तो अब वो तीसरी महिला है चारू चादरी जो राजनीकी में इंट्री कर रही है और अमेरिका से पड़ी हुई है एक ऐसा नाम है चारू चादरी वहाँ पर जो लोग है जनता है पाकपत की उसने उनकी गहरी पकल है जैंस के साथ उनोंने चुनाव पचार भी किया था तो अ उनको मैदान में उतारने की तैयारी है बाकपत सीर्थ चाहती है कि अरेल्डी के पास ही रहे बिल्कुल अच्छा खासा इनका प्रोफाइल रहा है पेशे से फैशन डिजार्ण